हेलो दोस्तों, मैं अभिराज त्रिवेदी आप सभी का स्वागत करता हूं विकास STUDY circle के यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों, आज की क्लास में हम लोग SSC GD कांस्टेबल की परीक्षा के संदर्भ में हिंदी का प्रैक्टिस सेट नंबर छः हल करेंगे। तो दोस्तों, वीडियो को बिना स्किप किए हुए वीडियो के साथ अंत तक अवश्य बने रहें और चैनल को अधिक से अधिक सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक ज़रूर करें और वीडियो को शेयर भी करें। चलिए दोस्तों, शुरू करते हैं अपनी आज की क्लास को। आज का पहला क्वेश्चन है, अर्जन शब्द का विलोम है। अर्जन शब्द का विलोम पूछा गया है, देखेंगे ऑप्शन। पहला ऑप्शन दिया है अर्जित, दूसरा ऑप्शन है व्ययन, तीसरा ऑप्शन है अमृत और चौथा ऑप्शन दिया है अनर्थ। दोस्तों, आप सभी जानते होंगे कि अर्जन शब्द है, इसका विलोम क्या होता है। ऑप्शन नंबर बी व्ययन। ये व्ययन अर्जन शब्द का विलोम होता है, आप सभी लोग याद रखिए। और एक चीज, यहाँ पे जो अनर्थ दिया है, अनर्थ ये किसका विलोम होता है? ये अर्थ का विलोम होता है। अर्थ का अनर्थ ये होता है, ये चीज भी आप लोग याद रखिए। और जो ये अमृत लिखा है, अमृत विष का विलोम होता है, ये चीज भी आप लोग याद रखिए। तो दोस्तों, कितनी चीजें क्लियर हुई, मैंने क्या बताया आप लोगों को कि अर्जन का विलोम क्या होता है, ऑप्शन नंबर बी व्ययन, और अनर्थ का विलोम क्या होता है, अर्थ, और अमृत का विलोम होता है विष। आप लोग ये चीज भी ध्यान रखिए। आगे बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ, क्वेश्चन नंबर 62, अनुचित विकल्प जोड़ा कौन सा है? अनुचित कौन सा उचित जोड़ा नहीं लिखा है वो आपको बताना है। देखेंगे, पहला ऑप्शन दिया है अनुराग विराग, दूसरा है कटु मधुर, तीसरा ऑप्शन दिया है उन्नत उन्नत और उन्नति, और चौथा ऑप्शन दिया है अल्पज्ञ और बहुज्ञ। तो दोस्तों, कौन सा अनुचित जोड़ा लिखा है ये आप लोगों को बताना है। तो ऑप्शन नंबर जो बी आप लोग देख रहे हैं, उन्नत और उन्नति, ये अनुचित जोड़ा है। क्यों, ये चीज मैं अभी आप लोगों को बताऊंगा। इसमें क्या है कि जो बाकी तीन ऑप्शन दिए हैं, अनुराग विराग, कटु मधुर, अल्पज्ञ और बहुज्ञ, ये एक दूसरे के विलोम शब्द लिखे हैं। जैसे अनुराग का विलोम विराग होता है, कटु का मधुर विलोम होता है, अल्पज्ञ क्या बहुज्ञ विलोम होता है। लेकिन ये उन्नत और उन्नति ये विलोम शब्द नहीं है। तो ऑप्शन नंबर सी आपका यहाँ पे बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। है क्या, जो ये उन्नति है, उन्नत का विलोम क्या होता है? उन्नत का विलोम होता है अवनत। क्या होता है दोस्तों? अवनत। ये चीज भी आप लोग याद रखिए, उन्नत का विलोम होता है अवनत और उन्नति का विलोम क्या होता है? अवनति। अवनति।
ये चीज भी आप लोग याद रखिए। यहाँ पे आपको अनुचित बताना था तो अनुचित कौन सा हो गया? उन्नत और उन्नति। बाकी ये जो तीनों दिए हैं विकल्प आपके, अनुराग, विराग, कटुमधुर, अल्पज्ञ, बहुज्ञ, ये परस्पर विलोम शब्द लिखे हैं एक दूसरे के, लेकिन यहाँ पे उन्नत और, और उन्नति ये विलोम नहीं था, तो ऑप्शन नंबर सी आपका यहाँ पे बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर तिरसठ, जिसके बराबर कोई ना हो, जिसके बराबर कोई ना हो उसे क्या कहते हैं? वाक्यांश के लिए एक शब्द आपको यहाँ पे बताना है। पहला ऑप्शन दिया है विलक्षण, दूसरा ऑप्शन है अनुपम, तीसरा है असाधारण, चौथा है लोकातीत। तो दोस्तों क्वेश्चन नंबर तिरसठ में आपका option number B right answer हो जाएगा। जिसके बराबर कोई ना हो उसको क्या कहते हैं? उसको अनुपम बोला जाता है। ऑप्शन नंबर बी आपका यहाँ पे बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। एक चीज और दोस्तों याद रखिए, जो ये आपका यहाँ पे विलक्षण दिया है, विलक्षण इसके लिए वाक्यांश क्या होता है? इसके लिए वाक्यांश होता है अत्यंत विशिष्ट लक्षणों वाला। अत्यंत विशिष्ट लक्षणों वाला जो होता है उसको विलक्षण बोला जाता है। और जो ये आपका असाधारण दिया है, असाधारण क्या, इसका वाक्यांश क्या होगा? जो साधारण ना हो, जो साधारण ना हो उसके लिए वाक्यांश के लिए एक शब्द होता है असाधारण। और जो ये चीज लोकातीत दी है, लोकातीत क्या है ये दोस्तों? ये लोकातीत आपका असाधारण का पर्यायवाची है। ये असाधारण का, असाधारण का पर्यायवाची है लोकातीत। तो दोस्तों उम्मीद करता हूं आप लोगों को इतनी चीज बहुत अच्छे से क्लियर हुई होगी। तो इस क्वेश्चन में सही ऑप्शन कौन सा होगा? जिसके बराबर कोई ना हो उसको क्या कहते हैं? ऑप्शन नंबर बी अनुपम। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 64 देखेंगे। क्वेश्चन नंबर 64 है, दिए गए वाक्यांश के लिए एक शब्द का चयन कीजिए। कौन सा वाक्यांश दिया है देखेंगे। पूरब और उत्तर के बीच की दिशा, पूरब और उत्तर के बीच की दिशा को क्या कहा जाता है पूछा गया है। तो दोस्तों इसमें आपका ऑप्शन नंबर बी ये आपका राइट आंसर हो जाएगा, ईशान। ईशान पूरब और उत्तर के बीच की दिशा होती है, आप लोग याद रखिए। बाकी ये जो आग्नेय दिया है, आग्नेय क्या होता है? ये पूरब और दक्षिण के बीच की दिशा होती है। जो आग्नेय है ये पूरब और दक्षिण के बीच, पूरब और दक्षिण के बीच की दिशा होती है। और जो ये वायव, वायव्य दिया है, वायव्य क्या होता है दोस्तों? वायव्य ये उत्तर और पश्चिम के बीच की दिशा होती है, उत्तर और पश्चिम के बीच की दिशा होती है। और ये नक्षत्र जो नक्षत्र दिया है ये क्या होता है? ये होता है दक्षिण और पश्चिम के बीच की दिशा, दक्षिण और पश्चिम के बीच की दिशा होती है। ये चीज भी आप लोग याद रखिए। तो दोस्तों इस क्वेश्चन में मैंने आप लोग को क्या बताया, पूरब और उत्तर के बीच की दिशा को क्या कहा जाता है? ईशान। ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे आपका बिल्कुल सही आंसर होगा।
और जो ये आग्नेय दिया है ये पूरब और दक्षिण के बीच की दिशा होती है। और ये जो वायव्य दिया है ये उत्तर और पश्चिम के बीच की दिशा होती है। इसके लिए वाक्यांश का एक शब्द ये प्रयुक्त किया जाता है वायव्य। और दक्षिण और पश्चिम के बीच की दिशा पूछी जाए तो इसके लिए वाक्यांश के लिए एक शब्द क्या होता है, नए नैछत्य, ये होता है दक्षिण और पश्चिम के बीच की दिशा। तो आशा करता हूं दोस्तों आप लोगों को इतनी चीज बिल्कुल अच्छे से क्लियर हुई होगी। आप लोग इनको कहीं नोट कर लीजिए, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, परीक्षा में पूछा जाता है, इंपॉर्टेंट चीज है, क्योंकि कोई जरूरी नहीं आपसे पूरब और उत्तर के बीच की ही पूछे। आप लोग आग्नेय, ईशान्य, वायव्य ये सारी चीजें याद रखिए कि कौन किसके लिए वाक्यांश के लिए एक शब्द प्रयुक्त किया जाता है, ये चीज आप लोग याद रखिए। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर पैंसठ, आंख का पर्यायवाची। आंख का पर्यायवाची कौन सा है? आप सभी जानते होंगे, बहुत आसान क्वेश्चन है। पहला ऑप्शन दिया है लोचन, दूसरा है पावक, तीसरा है वसन, चौथा है प्रभा। तो आंख का पर्यायवाची कौन है? आप सभी परिचित होंगे, बचपन से पढ़ते आ रहे हैं, लोचन। लोचन ये आंख का पर्यायवाची है। ऑप्शन नंबर ए यहाँ पे आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। और आंख के अन्य पर्यायवाची क्या क्या होते हैं दोस्तों, वो भी आप लोग कहीं नोट कर लीजिए। कौन से होते हैं? लोचन, चक्षु, नयन, द्रग, नेत्र, अच्छी, ये सारे के सारे आंख के पर्यायवाची होते हैं। और जो ये पावक दिया है, ये पावक आग का पर्यायवाची है। आग के पर्यायवाची कौन कौन से होते हैं? अग्नि, अनल, पावक, धूमकेतु, हुतासन, ये होते हैं आग के पर्यायवाची। और जो ये वसन दिया है, वसन, वसन ये किसका पर्यायवाची होता है? ये कपड़ा का पर्यायवाची हो, होता है। कपड़ा का पर्यायवाची क्या क्या होता है? वसन, चीर, पट, अंबर, वस्त्र, ये कपड़ा का पर्यायवाची या वस्त्र के पर्यायवाची या वसन के पर्यायवाची, कुछ भी कह लें, ये होता है। और जो ये प्रभा आपका दिया है, प्रभा ये ज्योति, चमक, दीप्ति, शोभा, छवि, इनका पर्यायवाची होता है। तो ये चीज भी आप लोग याद रखिए। दोस्तों आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर 66, इनमें से शुद्ध वर्तनी शब्द का चयन कीजिए। कौन सा सही शुद्ध शब्द लिखा है इसको आपको बताना है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत बार पूछा गया है परीक्षा में। ये लिखा है ज्योत्सना, अगला लिखा है ज्योत, पूरी ता बनी है फिर ज्योत्सना, अगला लिखा है ज्योत्सना, अगला है ज्योत्सना। तो दोस्तों कौन सा शुद्ध है ज्योत्सना ये आपको बताना है। तो ऑप्शन नंबर सी जो आप लोग देख रहे हैं, ये ज्यो आधिता फिर आदिसा फिर ना, ये आपका शुद्ध वर्तनी होगा। तो ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे आपका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। बाकी ये तीनों गलत हैं, बाकी ये तीनों गलत हो जाएंगे। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 67, अंधे के हाथ बटेर लगना, अंधे के हाथ बटेर लगना, इसका इसको इसको क्या कहा जाता है? ऑप्शन देखेंगे। पहला ऑप्शन है अंधा भी अपना लक्ष्य प्राप्त कर सकता है। अगला ऑप्शन दिया है अंधे में कोई वस्तु मिल जाना, अंधे में कोई वस्तु मिल जाना, अंधेरे सॉरी दोस्तों अंधेरे में कोई वस्तु मिल जाना। अगला ऑप्शन दिया है अपात्र को बड़ी सफलता मिलना। अगला है मुसीबत पर मुसीबत आना। तो अंधे के हाथ बटेर लगना, इस मुहावरे का अर्थ क्या होता है? ऑप्शन नंबर सी जो आप लोग देख रहे हैं, अपात्र को बड़ी सफलता मिलना, ये इसका राइट आंसर होगा और यही इसका अंधे के हाथ बटेर लगना का अर्थ होता है, अपात्र के को बड़ी सफलता मिलना, ये इसका अर्थ होता है। ऑप्शन नंबर सी आपका यहाँ पे बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सिक्सटी एट, खराद पर चढ़ना का अर्थ कौन सा विकल्प है? खराद पर चढ़ना का अर्थ कौन सा विकल्प है? इसका अर्थ कौन सा विकल्प है ये आपको बताना है। ये एक मुहावरा दिया है, ऑप्शन देखेंगे। पहला ऑप्शन है शत्रु के सामने आमने सामने आना, अगला है कठिनाई में पड़ना, अगला है जांच में आना, अगला है सच्चाई का सामना करना। तो दोस्तों खराद पर चढ़ना मुहावरे का सही अर्थ क्या होगा? ऑप्शन नंबर सी जांच में आना, ये इसका राइट आंसर हो जाएगा। ऑप्शन नंबर सी इसमें आपका बिल्कुल सही आंसर होगा। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन दिया है, रिक्त स्थान आपको भरना है। यहाँ पे देखेंगे क्वेश्चन दिया है, दिए गए विकल्पों में से सही का चयन कर रिक्त स्थान भरें। लाइन क्या दी है देखेंगे दोस्तों, विचार तो सबके भीतर होते हैं लेकिन उन विचारों को एक खाली स्थान देना हर किसी के बस की बात नहीं। ये बहुत ही फेमस लाइन है दोस्तों, आप लोगों को इसमें उचित विकल्प का चयन करना है कि कौन सा इसमें उचित विकल्प भरा जाएगा। ऑप्शन देखेंगे, पहला ऑप्शन दिया है दिशा, दूसरा ऑप्शन दिया है पुष्टि, तीसरा ऑप्शन है मार्ग और चौथा ऑप्शन दिया है दृढ़ता। तो दोस्तों लाइन क्या थी आपकी? विचार तो सबके भीतर होते हैं लेकिन उन विचारों को एक ऑप्शन नंबर ए यहाँ पे भरा जाएगा दिशा, उनको एक दिशा देना हर किसी के बस की बात नहीं, ये लाइन पूरी सही लाइन होगी। तो ऑप्शन नंबर ए यहाँ पे दिशा जो दिया है ये आपका राइट आंसर हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सत्तर, तुम कहाँ जा रहे हो? तुम कहाँ जा रहे हो वाक्य का प्रकार स्पष्ट कीजिए। ये किस प्रकार का वाक्य है ये क्वेश्चन पूछा गया है। पहला ऑप्शन दिया है विधिवाचक वाक्य, दूसरा है प्रश्नवाचक वाक्य, तीसरा है निषे निषेधवाचक वाक्य, चौथा है विस्मयवाचक वाक्य। तो दोस्तों तुम कहाँ जा रहे हो ये किस प्रकार का वाक्य है आप सभी जानते होंगे, प्रश्नवाचक निशान लगा है तो ऑप्शन नंबर बी प्रश्नवाचक, ये प्रश्नवाचक वाक्य है, इसमें ऑप्शन नंबर बी आपका राइट आंसर हो जाएगा। एक चीज और दोस्तों आप लोग जान लीजिए कि अर्थ के आधार पर जो वाक्य होते हैं वो वाक्य कितने प्रकार के होते हैं आपके अर्थ के आधार पर वाक्य कितने प्रकार के होते हैं?
आठ प्रकार के होते हैं। अर्थ के आधार पर वाक्य आठ प्रकार के होते हैं। कौन कौन से होते हैं वो आप लोग कहीं नोट कर लीजिए। पहला होता है विधिवाचक वाक्य, दूसरा होता है निषेधात्मक वाक्य, तीसरा होता है आज्ञावाचक वाक्य, चौथा होता है प्रश्नवाचक वाक्य और पांचवा होता है विस्मयवाचक वाक्य, छठा होता है संदेहवाचक वाक्य, सातवां होता है इच्छावाचक वाक्य और आठवां होता है संकेतवाचक वाक्य। ये अर्थ के आधार पर आप लोगों के वाक्य कितने होते हैं? आठ प्रकार के। ये चीज भी आप लोग याद रखिए। बाकी ये क्वेश्चन जो था आपका, तुम कहाँ जा रहे हो, वाक्य किस प्रकार का है, तो ये वाक्य प्रश्नवाचक वाक्य है। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 71, वह दंड से बचना चाहता है इसलिए भाग गया। यह एक संयुक्त वाक्य है, इसका सरल रूप क्या होगा? यानी कि वाक्य दिया है वह दंड से बचना चाहता था कामा इसलिए भाग गया, यह एक संयुक्त वाक्य दिया है, आप सभी जानते होंगे। इस वाक्य को सरल सरल वाक्य में बदलना है आप लोगों को। ऑप्शन देखेंगे, पहला ऑप्शन दिया है क्योंकि वह दंड से बचना चाहता था इसलिए भाग गया। अगला ऑप्शन दिया है दंड से बचने के लिए वह भाग गया। अगला ऑप्शन दिया है वह भाग गया क्योंकि दंड से बचना चाहता था। अगला वाक्य दिया है वह भागा क्योंकि उसे दंड से बचना था। तो इस वाक्य सरल वाक्य में रूपांतरण क्या होगा दोस्तों? क्वेश्चन नंबर 71 में आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर बी, दंड से बचने के लिए वह भाग गया। इस वाक्य का ये सरल वाक्य रूपांतरण होगा। ऑप्शन नंबर बी आपका सही आंसर हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर बहत्तर। क्वेश्चन नंबर बहत्तर है संधि के तीन भेद होते हैं। संधि के तीन भेद होते हैं, कौन कौन से होते हैं पहले आप लोग ये चीज भी दोस्तों ध्यान जान लीजिए। पहला होता है स्वर संधि, स्वर संधि, दूसरा होता है व्यंजन संधि, दूसरा होता है व्यंजन संधि और तीसरा होता है विसर्ग संधि। यही लिखा है यहाँ पे क्वेश्चन में आपके, संधि के तीन भेद होते हैं। कौन कौन से तीन भेद होते हैं? स्वर संधि, व्यंजन संधि और विसर्ग संधि। आगे देखते हैं क्वेश्चन क्या कह रहा है। स्वर संधि खाली स्थान संधि फिर खाली स्थान संधि, मतलब स्वर संधि किन दो संधियों से मिलकर बनती है ये यहाँ पे पूछा गया है। तो दोस्तों पहला ऑप्शन दिया है व्यंजन विसर्ग, दूसरा है यण अयादि, तीसरा है व्यंजन यण और चौथा है अयादि और व्यंजन। तो यहाँ पे आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर ए व्यंजन और विसर्ग। देखेंगे यहाँ पे भरा जाएगा व्यंजन, यहाँ पे भरा जाएगा व्यंजन और यहाँ पे हो जाएगा विसर्ग, यहाँ पे हो जाएगा विसर्ग। यानी कि वाक्य क्या आपका हो जाएगा? संधि के तीन भेद होते हैं, स्वर संधि, व्यंजन संधि और विसर्ग संधि। ये हो गया, संधि के तीन भेद होते हैं। अभी मैंने जैसा कि आप लोगों को बताया, स्वर संधि, व्यंजन संधि और विसर्ग संधि। ये हो गया आपका पूर्ण तरीके से वाक्य।
आगे बढ़ते हैं, अगला ऑप्शन दिया है हितैषी। हितैषी का संधि विच्छेद क्या होगा? हितैषी का संधि विच्छेद क्या होगा पूछा गया है। पहला ऑप्शन दिया है हिते धन सी, दूसरा ऑप्शन दिया है हित धन एसी, चौ तीसरा ऑप्शन दिया है हितेश धन ई, चौथा ऑप्शन दिया है हित धन सी। तो हितैषी का जो संधि विच्छेद होगा दोस्तों वो क्या होगा? क्वेश्चन नंबर 73 में आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, हित धन एसी। हित धन एसी ये हितैषी का संधि विच्छेद होता है। तो ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 74, परमेश्वर में कौन सा समास है? परमेश्वर में कौन सा समास है देखेंगे। पहला ऑप्शन दिया है द्वंद्व समास, दूसरा है कर्मधारय समास, तीसरा है अव्ययीभाव समास, चौथा है तत्पुरुष समास। तो दोस्तों परमेश्वर में कौन सा समास है पूछा गया है। तो परमेश्वर मतलब क्या हो गया? परमधन ईश्वर। परम, इसका विग्रह क्या होगा? परमधन ईश्वर, ईश्वर इसका विग्रह हो गया परमधन ईश्वर। तो दोस्तों इसमें क्या होता है? इसमें होगा आपका ऑप्शन नंबर बी कर्मधारय समास। ऑप्शन नंबर बी कर्मधारय समास इसमें आपका राइट आंसर होगा। और कर्मधारय समास के अंतर्गत दोस्तों क्या होता है? इस समास में उत्तर पद प्रधान होता है। इस प्रधा इस समास में उत्तर पद की प्रधानता होती है। तो इसमें उत्तर पद कौन हो, हुआ? ईश्वर, यानी कि विग्रह का मैंने बताया था आप लोगों को परम धन ईश्वर, ईश्वर। तो प्रथम पद हो गया ये और उत्तर पद कौन सा हो गया ये। तो इस कर्मधारय समास के अंतर्गत उत्तर पद की प्रधानता होती है। तो दोस्तों परमेश्वर में कौन सा समास होगा? ऑप्शन नंबर बी कर्मधारय समास, ये आपका सही आंसर हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 75, भीष्म पितामह ने आजीवन शादी न करने का प्रण लिया था। रेखांकित शब्द में समास पूछा गया। रेखांकित कौन सा है शब्द? आजीवन। आजीवन में समास पूछा है दोस्तों, कौन सा होगा? ऑप्शन देखेंगे। पहला ऑप्शन है अव्ययी भाव समास, दूसरा है तत्पुरुष समास, तीसरा है कर्मधारय समास, चौथा है द्विगु समास। तो दोस्तों इसमें आपका ऑप्शन नंबर ए अव्ययी भाव समास राइट आंसर हो जाएगा। आजीवन में कौन सा समास होगा? ऑप्शन नंबर ए अव्ययी भाव समास। अव्ययी भाव समास के अंतर्गत दोस्तों इसमें पहला पद या पूर्व पद अव्यय तथा पूर्व पद की ही प्रधानता होती है, कुछ भी कह लें। इसमें प्रथम पद जो होता है वो अव्यय होता है और इसमें प्रथम पद की ही प्रधानता होती है। अव्ययीभाव समास की ये डिफिनीशन हुई। तो ऑप्शन नंबर ए यहाँ पे आपका बिल्कुल सही आंसर होगा। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 76, खल कुल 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 सा बोल रहा रेखांकित शब्दों का अलंकार। अलंकार पूछा गया है, इसमें कौन सा अलंकार होगा?
इस लाइन में खल कुल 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 सा बोल रहा, इस वाक्य में कौन सा समास है? तो दोस्तों आप सभी जानते होंगे, पहला ऑप्शन दिया है यमक अलंकार, दूसरा है श्लेष अलंकार, तीसरा है उपमा अलंकार, चौथा है रूपक अलंकार। तो दोस्तों यहाँ पे ऑप्शन नंबर ए यमक अलंकार, ये आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा, क्योंकि यमक अलंकार की डिफिनीशन क्या होती है? जहां कोई शब्द एक से अधिक बार प्रयुक्त हुआ हो किंतु उसके अर्थ अलग अलग हो, वहां पे यमक अलंकार होता है। आप लोग देख रहे हैं इस लाइन में कुल कुल कुल, ये तीन बार प्रयुक्त हुआ है, एक से अधिक बार प्रयुक्त हुआ है, लेकिन यहाँ पे हर कुल का जो अर्थ है वो अलग अलग है, इसलिए यहाँ पे यमक अलंकार होगा इस वाक्य में। तो दोस्तों क्वेश्चन नंबर 76 में आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर ए यमक अलंकार। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 77, हथियाना में कौन सी क्रिया है? हथियाना में कौन सी क्रिया है? पहला ऑप्शन दिया है प्रेरणार्थक क्रिया, दूसरा है संयुक्त क्रिया, तीसरा है अनुकरणात्मक क्रिया और चौथा है नामधातु क्रिया। तो दोस्तों ये जो हथियाना है, क्रियाएं मैंने आप लोगों को हिंदी में पढ़ाई हैं, तो आप लोग वहां वीडियो देख सकते हैं। तो हथियाना में कौन सी क्रिया होगी? Option number option number D नाम धातु क्रिया। ऑप्शन नंबर डी नाम धातु क्रिया, ये यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। दोस्तों और एक चीज आप लोग याद रखिए, नाम धातु क्रियाएं कौन सी होती हैं? वह क्रिया जो संज्ञा और सर्वनाम या विशेषण में प्रत्यय जोड़ प्रत्यय जोड़कर बनती हैं, वो नाम धातु क्रियाएं कहलाती हैं। जैसे जैसे हाथ से क्या हो गया, हाथ से हथियाना, ये सारी नाम धातु क्रियाएं हैं। हाथ से हथियाना एग्जाम्पल इसका है। बात से बतियाना, बात से हो गया बतियाना, ये सारी की सारी बतियाना, ये नाम धातु क्रिया के उदाहरण होते हैं, आप लोग याद रखिए। तो हथियाना में कौन सी क्रिया होगी? ऑप्शन नंबर डी नाम धातु क्रिया, ये बिल्कुल आपका सही आंसर हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, आगे क्वेश्चन नंबर 78 से 80 तक ये एक पद्य दिया है, पद्य दिया है, इसको पढ़कर आप लोगों को इसके आंसर देने हैं। तो ये पद्य है दोस्तों, इसके हम सही आंसर आप लोगों को बताए दे रहे हैं, कौन से होंगे। Question number 78, question number 78 है, कवि किसका महत्व नहीं समझ पाया था? ये दिया है, कवि किसका महत्व नहीं समझ पाया था। पहला ऑप्शन दिया है माँ का, दूसरा है धरती माँ का, तीसरा है परिश्रम का, चौथा है बचपन का। तो दोस्तों क्वेश्चन नंबर 78 में आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर बी धरती माँ का। ऑप्शन नंबर बी धरती माँ का वो महत्व तो नहीं समझ पाया था। इसको आप जब पद्य को पढ़ेंगे तो सारी चीज़ें आप लोगों को क्लियर हो जाएंगी, आप लोग बहुत इजीली तरीके से इसके ऑप्शन सही टिक कर पाएंगे। दोस्तों आप लोग याद रखना, आप लोगों के पेपर में 2 से 3 नंबर का पैसेज जरूर आना है, तो आप लोग पैसेज की प्रैक्टिस करके जरूर जाइए। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 79, मानवता की सुनहली फसलें कब उगेंगी? मानवता की सुनहली फसलें कब उगेंगी? पहला ऑप्शन दिया है जब हम परिश्रम करेंगे, दूसरा ऑप्शन दिया है जब समता और क्षमता के बीच बीज बोए जाएंगे, अगला ऑप्शन दिया है जब चारों ओर शांति होगी, अगला ऑप्शन दिया है जब धूल सोना उगलेगी। तो मानवता की सुनहली फसलें कब उगेंगी, इसका सही आंसर आप लोगों को बताना है। तो क्वेश्चन नंबर 79 का राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर बी, जब समता और क्षमता के बीच के बीच बोए जाएंगे, जब समता और क्षमता के बीच बोए जाएंगे, ये आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन है और आज का अंतिम क्वेश्चन इस प्रैक्टिस नंबर छः का। क्वेश्चन नंबर अस्सी है, कवि ने बचपन में किस भाव से पैसे बोए थे? कवि ने बचपन में किस भाव से पैसे बोए थे? ये क्वेश्चन है आपका। पहला ऑप्शन दिया है निस्वार्थ भाव से, दूसरा है सोच विचार से, तीसरा है स्वार्थ एवं लोभ से, चौथा है मोह से। तो दोस्तों क्वेश्चन नंबर अस्सी का आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर सी, स्वार्थ एवं लोभ से। ये चीज आप पैसेज में पढ़ेंगे तो आप लोगों को बहुत अच्छे से क्लियर हो जाएगी। तो ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे आपका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। ये थे दोस्तों हिंदी के प्रैक्टिस प्रैक्टिस सेट नंबर छः के बीस प्रश्न। उम्मीद करता हूँ आप लोगों ने अधिक से अधिक प्रश्नों के सही जवाब दिए होंगे। दोस्तों ऐसे ही अपना प्यार बनाए रखिए। विकास STUDY circle परिवार आप सभी के उज्जवल भविष्य की कामना करता है। दोस्तों चैनल को अधिक से अधिक सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को अधिक से अधिक शेयर कीजिए, दोस्तों वीडियो को लाइक भी कीजिए। मिलते हैं अपनी अगली क्लास में, तब तक के लिए जय हिंद।